Hello students, 12th class accountancy की इस वीडियो सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में आज हम Accounts का chapter number 4 changing the profit sharing ratio among the existing partner के चैप्टर को कर रहे हैं, जिसमें मैं आज आप सभी को ratio कैलकुलेट करना बताऊंगा, सैक्रिफाइस एंड Gaining ratio किस तरीके से हम कैलकुलेट करते हैं। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। मैं हूं sanjeev kumar और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Top Classes Accounts। तो दोस्तों जब हम बात करते हैं changing profit sharing ratio among the existing partners, अगर एग्जिस्टिंग partners के बीच में उनका ratio चेंज हो जाता है तो उस सिचुएशन में आपको क्या-क्या एडजस्टमेंट्स, क्या-क्या ट्रीटमेंट करनी होती हैं, सबसे पहले हम उन ट्रीटमेंट्स को जान लेते हैं। तो जब भी हमारे पास profit sharing ratio चेंज होगा तो आप partners में एडजस्टमेंट्स करेंगे, ये सारी की सारी जो अभी मैं आप सभी को बता रहा हूँ। फिर धीरे-धीरे हम जो है एक एक एडजस्टमेंट्स को समझते जाएंगे। इस चैप्टर में पहले आपको बता देता हूँ कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो एडजस्टमेंट्स होंगी, सबसे पहले एडजस्टमेंट होगी कि आप जो है इनका ratio निकालेंगे और आप इनका जो है New ratio या शेयर कैलकुलेट करेंगे। न्यू शेयर कैलकुलेट करते वक्त आपके पास कुछ Sacrificing ratio आ जाएगा। Sacrificing ratio का मतलब होता है कि अगर किसी पार्टनर को पहले ज़्यादा मिल रहा था, अब कम मिल रहा है, तो वो अपना शेयर कुछ सेक्रीफाइस कर रहा है। या इसी तरीके से Gaining ratio भी आपके पास आ सकता है। और Gaining ratio का मतलब होगा कि आपने कितना जो है एक्स्ट्रा गेन करा है पहले से, मतलब पहले आपको कम मिल रहा था अब ज़्यादा मिल रहा है, तो आपको कितना ज़्यादा मिल रहा है, कितना एक्स्ट्रा मिल रहा है, तो वो आपका Gaining ratio कहलाएगा। तो आप, आ, जब भी हमारे पास एग्जिस्टिंग पार्टनर के बीच में ratio चेंज होगा तो आप पहले New ratio कैलकुलेट करेंगे, उससे आपके पास Sacrificing या Gaining ratio निकल के आएगा किसी भी पार्टनर का। अब जैसे ही आपके पास गेनिंग या Sacrificing ratio आ जाता है, उसके बाद आप ट्रीटमेंट करते हैं, ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल, ठीक है। तो इसके बाद हम गुडविल में चेंज करेंगे कि गुडविल आपकी कितनी है, वैल्यूएशन उसमें कितने का चेंज हो रहा है, वो सभी उसमें देखा जाएगा। तो पहले हम न्यू शेयर निकाल रहे हैं, दूसरा ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल कर रहे हैं। तो एक तरीके से मैं आप सभी को ये भी बता रहा हूँ कि कौन-कौन सी वीडियो इसके बाद आएंगी। आज शेयर पढ़ा रहा हूँ मैं आपको, ratio पढ़ा रहा हूँ, इसके बाद ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल पढ़ाऊँगा, क्योंकि ये सारे के सारे एडजस्टमेंट्स होती हैं। और थर्ड पार्ट इस, इसके बाद आपके पास आएगा, जो कि आपको पास एडजस्टमेंट आपको करनी होगी, एडजस्टमेंट ऑफ, एडजस्टमेंट्स ऑफ रिजर्व्स, ठीक है। तो जो भी रिजर्व्स होंगे उन सभी की आपको एडजस्टमेंट करनी है, reserves and profit and loss account या बैलेंसेस लिख देता हूँ, प्रॉफिट एंड लॉस बैलेंसेस के बारे में आप यहाँ पर देखेंगे। नेक्स्ट अगर हम फोर्थ पार्ट बात करते हैं बच्चे, तो फोर्थ आप जो है इसमें रिवैल्यूएशन चेक करेंगे, revaluation of assets and liability, revaluation of assets and liability कि आपके पास जो लाइबिलिटीज़ हैं और एसेट्स हैं उनमें कितने का जो है आपको चेंज देखने को मिला है, उनके बीच में आप रिवैल्यूएशन को भी चेक करते हैं। नेक्स्ट इसके बाद आप करेंगे कि आपके पास आ, कोई भी कैपिटल जो एडजस्ट हुई है, एडजस्टमेंट ऑफ एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल, ठीक है, कैपिटल में कितना एडजस्टमेंट हुआ है उसके बाद आप ये करेंगे। तो इन पांच पॉइंट्स में हम जो है इस चैप्टर को कवर करेंगे और ये पांच पॉइंट्स किए जाते हैं जब भी किसी पार्टनर का शेयरिंग ratio जो है वो चेंज होता है एग्जिस्टिंग partners का, तो वो सबसे पहले ratio निकालेंगे, फिर ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल, फिर एडजस्टमेंट करेंगे अपने reserves and profit and loss balances की, फिर इसके बाद हम रिवैल्यूएशन देखेंगे एसेट्स एंड लाइबिलिटी का, और उसके बाद लास्ट में हम एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल करेंगे। तो बच्चे आज का हमारे पास जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा new ratio, sacrificing ratio and gaining ratio. तो स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले हम कैलकुलेट करना सीखेंगे कि New ratio कैसे कैलकुलेट किया जाता है। तो अगर मान लीजिए किसी भी पार्टनर का ओल्ड ratio दिया हुआ है, मान लीजिए दो partners हैं, ए एक ए पार्टनर और एक बी पार्टनर, ठीक है। तो अगर हम किसी पार्टनर को एडमिट कर रहे हैं या कोई पार्टनर पार्टनरशिप में आ जा रहा है तो उसकी वजह से पार्टनरशिप पर इफेक्ट पड़ता है। कैसे पड़ता है उसको समझते हैं। देखिए ओल्ड ratio अगर हमारे पास दिया हुआ है थ्री रेस टू टू, तो थ्री बाय फाइव हो जाएगा और टू बाय फाइव हो जाएगा। ये तो आपको पता ही है, थ्री रेस टू टू का मतलब है थ्री बाय फाइव और टू बाय फाइव फ्रैक्शंस आप सभी को आती हैं। इसके बाद आप इसमें एडमिट कर रहे हैं, एडमिट सी, ठीक है, एडमिट कर रहे हैं सी फोर वन फोर्थ शेयर, ठीक है। कितने शेयर के लिए किया जा रहा है इसको? वन फोर्थ शेयर के लिए किया जा रहा है। अब ये जो वन फोर्थ शेयर है ये लेता है इक्वली फ्रॉम दोनों पार्टनर से, ठीक है, इक्वली लेगा, equally from A and B. तो ए और बी से ये इक्वली अपना शेयर लेता है। तो इसका शेयर है one by four, one by four का हाफ यानी कि आधा ये ले लेगा किससे? ए से, और वन बाय फोर का हाफ ले लेगा किससे? ये ले लेगा बी से। तो इसके अंदर ये शेयर्स क्या हो जाएंगे? ए से, और ये शेयर्स बी से जो है माइनस हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो अब आपके पास जो है New ratio निकल कर आएगा, New ratio. तो New ratio बेसिकली क्या होगा आपके पास, ए का जो ओल्ड ratio है, ए का ओल्ड ratio है थ्री बाय फाइव, माइनस कर देंगे आप इसका जो ये शेयर इसने सी को दिया है, तो ये कितना आ जाएगा बच्चे मल्टीप्लाई करके वन बाय एट, और इसी तरीके से इसका है टू बाय फाइव, इसने इसको भी दिया कितना वन बाय एट। अब आपको इसको सॉल्व कर लेना है। इसको सॉल्व करेंगे तो दोनों के बीच का एलसीएम आपके पास फोर्टी आएगा, और फिर इसके बाद ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर माइनस फाइव, और ये हो जाएगा आपके पास फोर्टी, दोबारा अगेन एलसीएम और सिक्सटीन माइनस फाइव, तो ये आपके पास आ जाएगा फाइनली नाइनटीन बाय फोर्टी और ये आपके पास आ जाएगा फाइनली, अ, कितना eleven by eleven by forty. तो ये हो गया आपके पास यहाँ पर आपका इनका शेयर ए और बी का न्यू शेयर। अब हम तीनों के न्यू शेयर की अगर बात करें तो यहाँ पर ए का आपके पास आया था नाइनटीन बाय फोर्टी, बी का आपके पास आया था, मैंने वन फोर्टी लिख दिया, सॉरी दोस्तों मैं इसे ठीक कर देता हूँ, वो नाइनटीन बाय फोर्टी, बी का आया था आपके पास इलेवन बाय फोर्टी और सी का जो है वो वन बाय फोर दिया हुआ था। इक्वल कर देते हैं तो इक्वल करने के लिए टेन से ऊपर और टेन से नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो इनका जो फ्रैक्शन है नीचे वाली टर्म है वो सब इक्वल हो जाएगी, तो ये आ जाएगा आपके पास टेन बाय फोर्टी। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका नाइनटीन बाय फोर्टी, इसका इलेवन बाय फोर्टी और इसका टेन बाय फोर्टी, और आप देख सकते हैं नीचे का टोटल क्या हो रहा है, बराबर हो रहा है। ये चेक करने का तरीका, अगर नीचे का टोटल आपका बराबर नहीं हो रहा है तो समझ जाइएगा आपने कहीं ना कहीं गलती की है। तो ये एक चेक करने का तरीका मैंने आपको बता दिया है। तो ratio क्या आया इनका, New ratio आया nineteen raise to eleven raise to ten. अब आप निकालेंगे इनके बीच में Sacrificing और Gaining ratio. तो Sacrificing और Gaining ratio कैसे निकालना है आपको, ठीक है। तो जब आप Sacrificing ratio, Sacrificing ratio निकाल रहे हैं, Sacrificing ratio, Sacrificing ratio का फॉर्मूला होगा old ratio minus new ratio, ठीक है। ओल्ड ratio में से आप New ratio या न्यू शेयर को माइनस कर दीजिए, आपके पास Sacrificing ratio आ जाएगा। तो आप ए, बी और सी का निकाल लेते हैं। तो ए का आपके पास ओल्ड ratio क्या था, थ्री बाय फाइव, बी का आपके पास था टू बाय फाइव और इसका तो कुछ था ही नहीं क्योंकि ये तो न्यू पार्टनर है। और इसमें से आप माइनस कर देंगे, यहाँ पर आपका जो भी New ratio दिया हुआ है, New ratio आया नाइनटीन बाय फोर्टी और यहाँ पर आया ये इलेवन बाय फोर्टी और ये आया टेन बाय फोर्टी। तो इसके बाद यहाँ पर आप एलसीएम देखेंगे तो एलसीएम फोर्टी आ रहा है, फोर्टी से आप जो है इसको डिवाइड देंगे एट तो ट्वेंटी फोर ये आ जाएगा, twenty four by nineteen equals to five by forty, ठीक है। और यहाँ पर आप कैलकुलेट करेंगे तो फोर्टी अगेन एलसीएम और ये डिवाइड करेंगे तो sixteen minus eleven equals to five by forty और इसका आप अगर देखें तो ये आ रहा है टेन बाय फोर्टी, ठीक है। नेगेटिव का आ रहा है, नेगेटिव का टेन बाय फोर्टी का मतलब है ये जो है वो सेक्रीफाइस करने की जगह गेन कर रहा है, तो ये आपका इसका गेन आ रहा है। और आप देख भी सकते हैं कि इसने गेन किया और, अ, ए ने इतना सेक्रीफाइस किया, बी ने इतना सेक्रीफाइस किया। तो अब आप इनका ratio निकालेंगे फाइव रेस टू फाइव, तो इसका मतलब है इन्होंने इक्वली जो है सेक्रीफाइस किया है। और मैंने अभी आपको बताया भी था कि इक्वली इन्होंने सेक्रीफाइस किया है, वहां पर अभी हमने देखा भी था, समझा भी था इस चीज़ को। तो यहाँ पर इस चीज़ को मैंने जो है वो आपको इस फॉर्मूले के थ्रू बहुत अच्छे से समझाया है और आपको बहुत अच्छे से समझ में भी आया होगा कि किस तरीके से आपको निकालना होता है। बट अगर मैं बात करता हूं बच्चे Gaining ratio की, Gaining ratio, तो Gaining ratio का आपके पास फॉर्मूला जो बनेगा वो उल्टा हो जाएगा, New ratio में से आप माइनस करेंगे ओल्ड ratio को, new ratio minus old ratio, तो आपके पास यहाँ पर Gaining ratio आ जाएगा। Sacrificing ratio का फॉर्मूला होगा ओल्ड माइनस New ratio और Gaining ratio का फॉर्मूला होगा न्यू माइनस ओल्ड ratio. तो ये तो हो गई बात फॉर्मूले की, और मैंने आपको समझा दिया New ratio कैसे निकालना है, और अगर New ratio दिया हुआ है तो आप डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अब मैं आप सभी को कुछ क्वेश्चंस कराता हूं जिससे आपको कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी आएगी माइंड में कि कॉन्सेप्ट को किस तरीके से हमें समझना है। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन आपकी टी एस ग्रेवाल बुक का ही है। आपको टी एस ग्रेवाल बुक के यहाँ पर सोल्यूशन भी प्रोवाइड कराए जाएंगे इस वीडियो की थ्री जो वीडियो सीरीज आपके पास चल रही है, इस वीडियो सीरीज में मैं आप सभी को क्वेश्चंस के सोल्यूशन भी दे देता हूँ आपकी टी एस ग्रेवाल बुक के। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन है आपके पास ए और B sharing profit ratio equally, इनका ratio इक्वली दे रखा है पुराना। When with the effect of एक अप्रैल 2019 they agree to the share profit in the ratio of this, तो इनका New ratio दे दिया। तो बताया कैलकुलेट इंडिविजुअल गेन और sacrifice due to change in ratio. Ratio के चेंज होने की वजह से बताइए कि कौन सेक्रीफाइस कर रहा है और कौन कितना गेन कर रहा है, इसको आप कैलकुलेट करके बताइए। तो सबसे पहले देखिए आपके पास Sacrificing ratio का फॉर्मूला क्या होता है। देखिए Sacrificing ratio निकालते हैं, Sacrificing ratio equals to old ratio, old ratio minus new ratio, ठीक है, old ratio minus new ratio. तो अगर आप देखें ए और बी, ए का आपके पास ओल्ड ratio था इक्वली, यानी कि वन बाई टू इसका भी और वन बाई टू इसका भी। और अगर New ratio की बात करें तो New ratio है फोर बाई थ्री, तो फोर बाई थ्री यानी कि फोर बाई सेवन और माइनस कर देंगे थ्री बाई सेवन। तो आप एलसीएम लेंगे तो एलसीएम इसका कितना आएगा बच्चे, फोर्टीन एलसीएम आ जाएगा, और सेवन से इसे मल्टीप्लाई करेंगे वन को सेवन और टू से फोर को करेंगे तो एट। आपको फ्रैक्शन सॉल्व करना आना चाहिए। तो वन बाय फोर आ जाएगा यहाँ पर नेगेटिव, तो इस वन बाय फोर्टीन नेगेटिव आ रहा है तो मैं इसे ब्रैकेट में लिख रहा हूँ। और यहाँ पर अगर हम देखें तो फोर्टीन अगेन एलसीएम, यहाँ पर ये सेवन आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, और थ्री नहीं सिक्स आएगा दोस्तों, टू से मल्टीप्लाई करेंगे ना आप थ्री को, तो ये कितना आ जाएगा बच्चे, वन बाय फोर्टीन आ जाएगा प्लस का। अब जो प्लस आया है वो सेक्रीफाइस है और जो माइनस आया है वो गेन है। तो आप यहां से कह सकते हैं बी सेक्रीफाइस कर रहा है, Sacrificing ratio के चेंज होने से वन बाय फोर्टीन, ठीक है, और जो एज है वो गेन कर रहा है वन बाय फोर्टीन, ठीक है, ए क्या कर रहा है, गेन कर रहा है, और बी क्या है, सेक्रीफाइस कर रहा है, और इनका ratio यहाँ पर गिवन है। नेक्स्ट और क्वेश्चंस करते हैं और कॉन्सेप्ट क्लियरिटी माइंड में आएगी आपके।
क्वेश्चन नंबर टू देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर टू है X Y Z are partners, profit sharing ratio दिया हुआ है, they decide the profit sharing ratio new and दोबारा से अगेन कैलकुलेट कीजिए। तो Sacrificing का भी फॉर्मूला लगा सकते हैं, गेनिंग का भी लगा सकते हैं, जो आपकी मर्जी है, ठीक है। गेनिंग का निकालेंगे तो जो पॉजिटिव होगा वो गेन होगा और जो नेगेटिव होगा वो सेक्रीफाइस होगा। बट Sacrificing लगाते हैं तो जो पॉजिटिव होगा वो सेक्रीफाइस होगा और जो नेगेटिव होगा वो गेन होगा। तो Sacrificing ratio का हम फॉर्मूला, चलो एक बार मैं आप सभी को Gaining ratio फॉर्मूला से बता देता हूँ। तो gaining ratio, gaining ratio equals to आपके पास होगा, इस बार फॉर्मूला चेंज होगा, फॉर्मूला होगा New ratio, New ratio या new share minus old ratio या ओल्ड शेयर, ठीक है। तो ए बी और सी दोबारा अगेन आपके पास तीन partners यहाँ पर गिवन है और New ratio क्या है इनका, फाइव टू और थ्री, तो फाइव बाई टेन हो जाएगा ये, ठीक है, और टू बाई टेन हो जाएगा ये, और ये हो जाएगा आपके पास थ्री बाई टेन। अब वहीं इनके ओल्ड ratio की बात कर लें तो ओल्ड ratio था five raise to three raise to two, ठीक है, तो फाइव बाई टेन और ये होगा थ्री बाई टेन और ये होगा टू बाई टेन। तो आप यहाँ पर आप देखें तो इसका एलसीएम आएगा टेन और फाइव और माइनस फाइव, ये तो ज़ीरो है क्योंकि ना ही बढ़ रहा है ना ही घट रहा है, आप सभी देख के भी पहचान सकते हैं। तो ये तो ज़ीरो हो गया, ठीक है, ज़ीरो बाय टेन हो जाएगा। और इसका अगर आप निकालें तो टेन है आपके पास एलसीएम और टू माइनस थ्री ऊपर रहेगा तो वन बाय टेन आ जाएगा नेगेटिव का। और इसी तरीके से यहाँ पर आपके पास ये हो जाएगा टेन और यहाँ पर थ्री माइनस टू होगा यानी कि पॉजिटिव वन बाय टेन। तो जो पॉजिटिव है वो गेन है, तो सीज गेन कर रहा है वन बाय टेन ratio और बी जो है वो सेक्रीफाइस कर रहा है, सेक्रीफाइस वन बाय टेन शेयर, ठीक है। तो एक कर रहा है गेन और एक कर रहा है यहाँ पर आपका सेक्रीफाइस, ये बात आपको यहाँ पर समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट आगे और क्वेश्चंस करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री आपकी बुक का ही है ये भी question. X Y Z are partners in ratio this, with the effect of 2019 they decided to share the profit ratio equally, calculate again gain, ठीक है। तो Gaining ratio से कैलकुलेट कर लेते हैं, Gaining ratio, और ये सब आप मेरे साथ साथ करिए फटाफट, मेरे से पहले आपका आंसर आना चाहिए इस वीडियो को देखते देखते, कॉपी पेन निकाल के पढ़िएगा आप सभी, ठीक है। तो आपके पास यहाँ पर फॉर्मूला हो जाएगा new ratio minus gaining ratio, ठीक है, New ratio माइनस ओ गेनिंग बोल रहा हूँ सॉरी दोस्तों, ओल्ड ratio, ठीक है। तो एक्स वाई और जेड है आपके पास, New ratio है equally one by three, one by three और वन बाय थ्री, और ओल्ड ratio है थ्री फाइव थ्री टू, तो आपके पास फाइव बाय टेन, और थ्री बाय टेन और टू बाय टेन। तो ये आपके पास आया एलसीएम टेन, ओ टेन क्यों, थर्टी आएगा बच्चे, और ये टेन माइनस फाइव हो जाएगा, तो इसका मतलब फाइव बाय थर्टी। इसके बाद यहाँ पर आप निकालेंगे अगेन एलसीएम थर्टी आएगा और टेन माइनस सिक्स हो जाएगा ये, ठीक है, आता है ना आपको फ्रैक्शन सॉल्व करना, फोर बाय थर्टी हो जाएगा, अगेन एलसीएम यहाँ पर थर्टी आएगा तो ये टेन माइनस सिक्स हो जाएगा, टेन माइनस सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो टेन माइनस सिक्स होगा तो आपके पास ये अगेन दोबारा से फोर्टी बाय थर्टी आ जाएगा, ठीक है। हाँ टेन माइनस सिक्स ही हो रहा है, दैट्स इट। और यहाँ पर नाइन हो रहा है, सॉरी दोस्तों नाइन हो रहा है, सिक्स नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास ये वन आ जाएगा, मैंने कैलकुलेशन में थोड़ी सी गड़बड़ी कर दी तो वन आ जाएगा। अब आपके पास नेगेटिव आया कौन सा, नेगेटिव कोई भी नहीं आ रहा है, सभी आपके पास पॉजिटिव आ रहे हैं, सभी आपके पास यहाँ पर क्या आ रही हैं वैल्यूज पॉजिटिव में आ रही हैं, यानी कि all partners, all partners are gain, ठीक है, सारे के सारे partners क्या कर रहे हैं, गेन कर रहे हैं, नथिंग इज सेक्रीफाइस, कोई भी सेक्रीफाइस यहाँ पर नहीं कर रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर में चलते हैं और लास्ट क्वेश्चन होगा इस वीडियो का, और आपकी बुक में भी क्वेश्चन नंबर फोर ही दिया है, ठीक है। इसके बाद हमारा नया टॉपिक स्टार्ट होगा। A and B C are partners, profit sharing loss is this, और calculate the new profit sharing ratio and gaining and sacrificing ratio of each cases. ये क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से समझना चाहिए इन चारों के चारों केसेस को। पहला केस क्या है, केस वन सॉल्व करते हैं। केस वन में आपके पास जो है यहाँ पर सी एक्वायर कर रहा है वन फिफ्थ शेयर फ्रॉम ए, ठीक है। तो वन फिफ्थ शेयर के लिए वो आ रहा है और पूरा का पूरा शेयर किससे एक्वायर कर रहा है, ए से एक्वायर कर रहा है। तो आपके पास इनका ओल्ड ratio आप सभी लिख लीजिए, ओल्ड ratio ए बी और सी, ठीक है। ओल्ड ratio है five by ten, four by ten और वन बाय टेन। अब यहाँ से आप जो है एक्वायर कर रहा है, सी एक्वायर कर रहा है, तो यहाँ से जाएगा इसमें से, ठीक है। तो C acquire, C acquire one fifth from A, ठीक है। ए से वन फिफ्थ लेगा तो ए में से वन फिफ्थ माइनस हो जाएगा और इनमें से कोई चेंज नहीं होगा। तो आपके पास इनका New ratio आ जाएगा, new ratio equals to five by ten minus one by five, और इनका सेम यही रहेगा ज़ीरो यहाँ से, और वन बाय टेन माइनस ज़ीरो। तो यहाँ पर आपके पास एलसीएम आएगा बच्चे फिफ्टी, ठीक है, यार निकाल लेते हैं हम सभी। आपके पास टेन और फाइव एलसीएम आप सभी को पता ही है, तो फाइव से करेंगे तो टू और ये वन हो जाएगा, तो आपके पास टेन एलसीएम आएगा, फिफ्टी नहीं आएगा, मैंने टेन, ठीक है, टेन एलसीएम आ गया आपके पास। अब टेन एलसीएम आ रहा है तो यहाँ तो फाइव ही रहेगा, यहाँ टू हो जाएगा, और यहाँ पर आपके पास फोर बाई टेन ही रहेगा और यहाँ वन बाई टेन ही रहेगा। यहाँ पर आपके पास आ जाएगा थ्री बाई टेन, ठीक है, फोर बाई टेन और वन बाई टेन। ओ सॉरी दोस्तों, एक चीज़ मैं करना भूल गया यहाँ पर। यहाँ पर आपको सी को मिल भी तो रहा है, इसमें से जा रहा है तो यहाँ पर आपको सी को मिल रहा है ना ये, क्योंकि ये इतना सेक्रीफाइस कर रहा है, इससे इससे ले रहा है, एक्वायर कर रहा है, तो इसके बाद वन बाय फिफ्थ जो है पॉजिटिव में आएगा। अब इसके पास वन बाय फिफ्थ आ जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस वन बाय फाइव, ठीक है। तो plus one by five again ten LCM one plus two आ जाएगा, यानी कि थ्री बाय टेन ये हो जाएगा। तो अब New ratio क्या आ गया आपके पास, new ratio equals to three raise to four raise to three, ये New ratio है। अब आप अगर Gaining ratio निकालना चाहें या Sacrificing ratio, तो जी आर लिख देता हूं मैं शॉर्ट में, gaining ratio new minus new minus old ratio लिख रहा हूँ, शॉर्ट में लिख रहा हूँ मैं, ठीक है। तो न्यू माइनस ओल्ड, तो आपके पास ए बी और सी, New ratio है इनका थ्री बाई टेन और इसका है फोर बाई टेन, ठीक है, और इसका है आपके पास three by ten again. Old है इनका five by ten, four by ten और इसका था वन बाई टेन, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास एलसीएम टेन आएगा, थ्री माइनस फाइव और एलसीएम यहाँ पे भी ten, four minus four, four minus four, यहाँ पर भी ten LCM, three minus two, ओ वन, सॉरी दोस्तों वन आएगा। यहाँ पर आपके पास टू बाई टेन नेगेटिव आ गया, ये तो नील आ रहा है, मतलब कुछ भी चेंज नहीं हुआ, और इसका टू बाई टेन जो है पॉजिटिव आ रहा है। इसका मतलब है ये गेन कर रहा है, सी गेन कर रहा है टू बाई टेन, ठीक है, and one by two by ten जो है इसको मतलब वन बाई फाइव ही लिखेंगे, टू बाई टेन जो है सेक्रीफाइस कर रहा है, सेक्रीफाइस कर रहा है ए, वो तो हमें पहले भी पता था, तब भी मैंने आपको वेरीफाई करके बता दिया। अब देखिए केस नंबर थ्री देखिए आप सभी, ओ case number two, case number two में C acquire one fifth from equally A और बी, ए और बी से इस बार क्या ले रहा है, इक्वली ले रहा है, तो इनका ओल्ड ratio आपके पास दिया हुआ है, ओल्ड ratio है ए बी और सी का five by ten, four by ten और वन बाई टेन, ठीक है। इसमें से इक्वली ले रहा है, मैं खाली इक्वली लिख देता हूँ यहाँ पर, तो वन बाय फिफ्थ का इक्वली, वन बाय फाइव का इक्वली यानी कि वन बाय टू, और फिर वन बाय फाइव का इक्वली ये भी वन बाय टू, ये यहाँ से माइनस हो जाएगा और यहाँ पर जाकर ऐड हो जाएगा, ये one by ten plus one by ten दोनों ऐड हो रहा है, तो ब्रैकेट नहीं दिखाएंगे हम, खाली इससे ही इसको शो करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। यहाँ तक आप सभी को समझ में आया होगा। अब यहाँ पर New ratio इनका निकल के आ जाएगा, New ratio, तो New ratio इक्वल्स टू होगा फाइव बाय टेन माइनस, ये देखिए कितना हो रहा है, ये हो रहा है वन बाय टेन इसका, तो वन बाय टेन यहाँ से माइनस हो जाएगा, four by ten minus one by ten, और वन बाय टेन है इसका और वन बाय टेन इसमें प्लस करना है, प्लस वन बाय टेन, ठीक है। तो ये आ जाएगा LCM ten, five minus one और ten four minus one ten one plus one plus one, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास फोर बाय टेन, ये हो जाएगा थ्री बाय टेन और ये भी हो जाएगा थ्री बाय टेन बच्चे। तो आपके पास New ratio कितना आ गया, New ratio एन आर आ गया आपके पास four raise to three raise to three, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मैं गेनिंग और सेक्रीफाइस निकालना चाहूँ तो ए और बी इक्वली सेक्रीफाइस करेंगे, निकाल सकते हैं आप इजीली, ठीक है। अब देखिए ये तो सिंपल ही है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, case three, A B and C will be share future profit losses equally. अब ये लॉसेस को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करते हैं लास्ट में तीनों, तो इनका Gaining ratio आपको निकालना पड़ेगा। केस नंबर थ्री इक्वली है तो आपके पास G R gaining ratio equals to N R यानी new ratio minus O R यानी कि ओल्ड ratio. शॉर्टकट यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ए बी और सी, ए का ओल्ड है वन बाय थ्री है सबका वैसे भी, क्योंकि इक्वली आ रहा है तो तीन पार्ट में बटेगा तो वन बाय थ्री होगा। माइनस ओल्ड है five by ten, four by ten और वन बाय टेन। तो आपके पास एलसीएम यहाँ पर आ जाएगा थर्टी और ये हो जाएगा टेन माइनस फिफ्टीन और ये हो जाएगा थर्टी टेन माइनस ट्वेल्व, ये हो जाएगा थर्टी अगेन एलसीएम और टेन माइनस थ्री आपके पास ये हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास आएगा नेगेटिव का फाइव बाई थर्टी, नेगेटिव है, यहाँ पर अगेन नेगेटिव टू बाई थर्टी आएगा और यहाँ पर पॉजिटिव आएगा थ्री बाई थर्टी, ओ सेवन बाई थर्टी। इसका मतलब है कि आपके पास सेक्रीफाइस कर रहे हैं, sacrifice A and B of five raise to two, तो फाइव रेस टू टू में सेक्रीफाइस किया जा रहा है और सी को गेन हो रहा है यहाँ पर, ठीक है, अगर इक्वली बटता है तो। फोर्थ केस देख लीजिए आप सभी। फोर्थ केस में आपके पास C acquire one tenth from A, one second by B, ठीक है। चलिए देखिए इसको भी करते हैं फिर। ओ, मैं एक काम, चलिए मैं यहीं कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, इतने स्पेस में हो जाएगा। केस नंबर फोर, ठीक है, इनका ओल्ड ratio दिया हुआ था, ओल्ड ratio, ओल्ड ratio है ए बी और C, five by ten, four by ten और वन बाय टेन। थोड़ा छोटा लिखूंगा, स्पेस कम है क्योंकि। और फिर यहाँ से ये जो है एक्वायर कर रहा है, अ, वन बाय टेंथ ए से और वन बाय हाफ बी से। एक बार और चेक कर लेते हैं ताकि वेरीफाइड हो जाए, one by tenth A and one half B, ठीक है। और ये दोनों किसको मिल जाएंगे, सी को मिल जाएंगे। तो सी को मिलेंगे one by ten plus one by टू, ये प्लस हो रहा है इसके में और इन दोनों से ये माइनस होगा। तो अब यहाँ से हम New ratio निकाल लेते हैं। New ratio इक्वल्स टू आपके पास फाइव बाई टेन इसका ओल्ड था, माइनस कर दीजिए इसमें से one by ten, four by ten इसका ओल्ड था, ठीक है, माइनस कर दीजिए इसमें one by ten, one by ten इसका ओल्ड था, प्लस कर दीजिए वन बाई टेन, प्लस कर दीजिए वन बाई टू का ratio. तो अब आप एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम बच्चे टेन आएगा, एलसीएम इसका टेन आ रहा है तो फाइव माइनस वन बचेगा ये, और इसका एलसीएम आप निकालेंगे तो आपके पास टेन ही आएगा मेरे ख्याल से, टेन बाई टू, पहले टू से जाएगा तो फाइव और वन, फिर इसके बाद टेन आ रहा है आपके पास, ठीक है। मैं एलसीएम निकाल के वेरीफाई कर लेता हूँ वैसे, ठीक है। टेन ये आ गया, अब यहाँ पर फोर रहेगा, टू से डिवाइड करेंगे तो फाइव यहाँ पर आ जाएगा, और यहाँ पर आप देखें तो इसका एलसीएम कितना आएगा आपके पास, ट्वेंटी ही आएगा, तो वन प्लस वन प्लस ये फाइव आएगा, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका आ गया फोर बाई टेन, इसका नेगेटिव वन बाई टेन आ गया क्योंकि इसका नेगेटिव में जा रहा है अब New ratio, और इसका आप अगर देखेंगे तो सेवन बाई टेन आ गया, टेन है बच्चे ये सेवन बाई टेन। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर हमारे पास ए जो है और बी जो है उल्टा घाटे में जा रहा है, अगर वो अपने शेयर का वन बाय हाफ दे देता है तो उल्टा वन बाय टेन का उसको क्या हो जा रहा है बच्चे, यहाँ पर लॉस हो जा रहा है, और वो लॉस आपको यहाँ पर देखने को समझ में भी आ रहा होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ तक हमारे पास ये जो है टॉपिक पूरा का पूरा क्लियर हो चुका है और अच्छे से आपको ये टॉपिक जो है समझ में आया भी होगा कि किस तरीके से हम जो है ratio को निकालते हैं। तो अगर आपको प्रीमियम कोर्सेज चाहिए तो आप Top classes ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा और उसके बाद आप मुझे इस नंबर पर कांटेक्ट करेंगे तो मैं आपको कोर्स के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दूंगा। वीडियो अच्छी लगी हो, मुझे मोटिवेट करना हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि इसी तरीके की नॉलेजेबल वीडियोस वो भी हमारे साथ ज्वाइन कर पाएँ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगले वीडियो में मिलते हैं। अगर आप न्यू व्यूअर हैं मेरे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए दोस्तों।